दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं hamster kombat को विड्रॉ करने का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं, जहां पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। अगर आपने उन बातों का ध्यान नहीं रखा तो आपका एयर ड्रॉप मिस भी हो सकता है, यानी कि आपको एयर ड्रॉप नहीं भी मिल सकता है। वो कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है, कंप्लीट प्रोसेस मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा देखना। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो विड्रॉल करने के पहले मैं आपको hamster kombat की ऑफिशियल अनाउंसमेंट बताने वाला हूँ। जैसा कि देख सकते हो कि हमने hamster kombat का टेलीग्राम चैनल खोल लिया है। यहाँ पर उन्होंने अभी अभी एक अनाउंसमेंट की है, if you had difficulties choosing a withdrawal option on CEX, this news for you. यानी कई लोगों को एक दो दिनों से विड्रॉल लेने में प्रॉब्लम हो रही थी, यानी कि जब वो अपना बाइनेंस खोल रहे थे वहां से hamster का एड्रेस वगैरह कॉपी करने में दिक्कतें आ रही थी। मैंने खुद भी ये इशू फेस किया था। सो, उससे रिलेटेड ये कहते हैं कि we have fixed the issue and you can now safely choose the method that suits you best. यानी कि अब उन्होंने सारे इश्यूज फिक्स कर लिए हैं। अगर आप अपना कोई भी एक्सचेंज सिलेक्ट करना चाहते हो तो आप बिना किसी दिक्कत के कर सकते हो। आगे ये लोग कहते हैं कि and one more great news, if you change your mind about the withdrawal option you can choose another one by simply clicking reset, but you can only do it till September twenty first. ये लोग आगे कहते हैं कि आप अपना जो एक्सचेंज वगैरह है वो अभी सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन अगर आपको किसी कारणवश अपना एक्सचेंज चेंज करना है तो आप वो 21 सितंबर तक ही कर सकते हो। यानी कि अगर सपोज करते हैं कि आपने बाईबिट पर विड्रॉल ले लिया, लेकिन फिर आपका मन चेंज हो जाता है, आपको अब बाइनेंस पर विड्रॉल लेना है, ये चीज़ आप कर सकते हो 21 सितंबर तक। यानी 21 सितंबर तक आपको रीसेट बटन दबाना है और फिर अपना बाइनेंस का एड्रेस वगैरह डालकर वहां पर विड्रॉल ले लेना है। याद रहे कि 21 सितंबर के बाद आप लोग ये नहीं कर सकते। मैं आपको स्ट्रांगली यही रेकमेंड करूंगा कि आप बाइनेंस छोड़कर किसी भी और एक्सचेंज पर विड्रॉल मत लेना, क्योंकि यार बाइनेंस दुनिया का सबसे बड़ा क्रिप्टो एक्सचेंज है, वहां पर प्रॉब्लम बहुत ही कम आती है। और जब डॉग्स लिस्ट हुआ था ना, तब बाईबिट पर डॉग्स की प्राइस 10 टू 20% कम बता रही थी। कई लोगों ने लॉस में सेल किया है, इसलिए मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूं कि बाइनेंस पर ही विड्रॉल ले लीजिए। और अगर आपका अब तक बाइनेंस पर अकाउंट नहीं है तो साइन अप करने के लिए आपको मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां पर आप केवाईसी वगैरह करके रख लीजिए। केवाईसी करने में महज 10-15 मिनट ही लगते हैं। तो चलिए मैं अब आपको प्रोसेस बताता हूँ। सो बाइनेंस पर अकाउंट बना लीजिए, उसके बाद आपको अपना hamster kombat ओपन करना है। जैसा कि देख सकते हो कि हमने हमारा hamster kombat ओपन कर लिया है। अब hamster kombat ओपन करने के बाद हमें चले जाना है एयर ड्रॉप वाले सेक्शन पर। यहाँ पर देख सकते हो पॉइंट्स के साइड में जो विड्रॉल वाला ऑप्शन है वहां पर आ जाने के बाद हमें सारे एक्सचेंजेस दिख जाएंगे जहां पर हम अपना विड्रॉल ले सकते हैं। अगर आप लोग फ्यूचर में दिक्कत नहीं चाहते हो तो बाइनेंस छोड़कर किसी भी आड़े गेड़े प्लेटफॉर्म पर मत जाइए, सीधा यहाँ पर बाइनेंस एक्सचेंज पर क्लिक कीजिए। जैसा कि देख सकते हो यहाँ पर वो आप पूछेगा कि do you have an Binance account, तो अभी अभी हम लोगों ने तो बाइनेंस पर अकाउंट बना लिया है, तो यहाँ पे हम कहेंगे यस I have it. अब यहाँ पर हमें दिखेगा थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने पर hamster का डिपॉजिट एड्रेस डालने को बोल रहा है। तो सिंपली हम हमारी बाइनेंस की एप्लीकेशन खोल लेंगे। अब यहाँ पर हम लोग जब वॉलेट पर क्लिक करेंगे तब वहाँ पर हमें सर्च करना है HMSTR। अब यहाँ पर हमें hamster kombat मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर हमें नेटवर्क सिलेक्ट करने के लिए कहेगा, यहाँ पर हमें टॉन सिलेक्ट करना है। आगे आप लोग देख सकते हो यहाँ पर अब डिपॉजिट एड्रेस शो हो रहा है, उसे हमें कॉपी कर लेना है। अब कॉपी करने के बाद फिर से हम हमारा hamster kombat ओपन कर लेंगे और यहाँ पर hamster डिपॉजिट एड्रेस में वो एड्रेस को पेस्ट कर देंगे। अब नीचे हमें टाइप करना है मेमो, इसके लिए भी हमें फिर से बाइनेंस को ओपन करना है और यहाँ पर नीचे देख सकते हो कि हमें मेमो का ऑप्शन भी मिल रहा है। अब मेमो को भी कॉपी कर लेंगे और hamster kombat ओपन करके इसे भी पेस्ट कर लेंगे। जैसा कि देख सकते हो हमने पेस्ट कर लिया है। अब सिंपली हमें सेव एंड चूज कर लेना है। जैसा कि देख सकते हो अब हमारा काम पूरा हो चुका है। तो ये थी आज की वीडियो कि हमें हमारा विड्रॉवल कैसे ले लेना है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ऐसी कौन सी छोटी छोटी चीजें हैं जो चीजें अगर हम लोग कर लेते हैं तो हमें एयर ड्रॉप के समय जितना एयर ड्रॉप ओरिजिनली मिलने वाला था उससे भी डबल मिलेगा। सो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। सो यही थी आज की वीडियो, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.